दोस्तों, FINALSOLUTION यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे किसी shadishuda aurat को अपना दीवाना बनाएं। अगर आप किसी shadishuda aurat को अपना दीवाना बनाना चाहते हो, उसे इम्प्रेस करना चाहते हो, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप किसी shadishuda aurat से बात करते हो और उन्हें पटाना चाहते हो तो उनकी तारीफ़ ज़रूर करें। अब दोस्तों, आपको उनकी खूबसूरती की तारीफ़ नहीं करनी है। खूबसूरती की तारीफ़ तो हर कोई करता है। आपको उनके किसी खास टैलेंट की तारीफ़ करनी है, उनकी सादगी की तारीफ़ करनी है, उनके व्यवहार की तारीफ़ करनी है। उससे उस औरत को ये महसूस होगा कि आप एक अनोखे इंसान हो जो उनकी खूबसूरती के बजाय उनके सादगी को, उनके टैलेंट को, उनके व्यवहार में खास दिलचस्पी रखते हो। उनके बालों की स्टाइल, उनके ड्रेसिंग सेंस की तारीफ़ करें, उनके मुस्कुराहट की तारीफ़ करें। अगर आप चाहते हो कि shadishuda aurat आपको पसंद करे तो आपको उसकी तारीफ़ करनी चाहिए, लेकिन ध्यान में रखें कि आपको उनकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ भी नहीं करनी चाहिए। आपके बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने से वो बोर भी हो सकती है और उन्हें ऐसा भी लगेगा कि आप उनकी झूठी तारीफ़ कर रहे हो। दोस्तों, shadishuda aurat को उन मर्दों से बहुत ही जल्दी इम्प्रेस हो जाती है जो मर्द उनकी तारीफ़ करते हैं। उनकी तारीफ़ करने से आप दोनों के बीच में दोस्ती के रास्ते खुल जाते हैं और औरत बेझिझक आपको अपना दोस्त बना लेती है। और जब आप अच्छे दोस्त बन जाओगे तो आप आगे का स्टेप ले सकते हो। उनके साथ मजाक करना शुरू कर दो। shadishuda औरतों से मजाक करने का मतलब उनका मूड को हल्का करना होता है। मजाक करने से shadishuda औरतों को इम्प्रेस करना और पटाना आसान हो जाता है। नंबर दो, कामयाबी की तारीफ़ तारीफ़ें करना। दोस्तों, कोई भी shadishuda aurat ऐसे मर्द को वैल्यू देगी जो उसकी कामयाबियों की तारीफ़ करता हो। उनके छोटे से छोटे काम जो कि उसने काफ़ी अच्छे तरीके से किया है, उसके लिए उसकी तारीफ़ें करो। कुछ खास पलों में, जैसे कि उनके बर्थडे पर या ऐसे खास दिन में उन्हें विश करो, उन्हें मुबारकबाद दो और हो सके तो सबसे पहले आप ही उन्हें विश करो या मुबारकबाद दो। किसी औरत को अपने खास पलों में मुबारकबाद देने से आपका रिश्ता और भी ज़्यादा गहरा हो जाता है। औरत आपको स्पेशल और सबसे अलग समझने लगती है। नंबर तीन, एहसानमंद होना। दोस्तों, औरत का एहसानमंद होना, इससे ये जाहिर होता है कि आप उनकी इज्जत करते हो, आप उनकी कदर करते हो, आप उनकी केयर करते हो। shadishuda औरतें उस मर्द से बहुत जल्दी इम्प्रेस हो जाती है जो मर्द उनको केयर करता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी सब वीडियो देख लीजिए अगर आप किसी औरत को पटाना चाहते हो तो। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में।